अभी हाल ही में आपने देखा कि राहुल गांधी पर जो मानहानि का मुकदमा दायर था उसमें इन्हें दोषी पाया गया और इन्हें दो साल की सजा सुनाई गई और उसके बाद इनकी लोकसभा जो सदस्यता थी वो भी रद्द कर दी गई है। तो आज हम लोग मानहानि के बारे में बात कर लेंगे और जो सदस्यता रद्द होती है ना जिस कानून के तहत, उस कानून के बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे। और अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तब तो आप देखते हैं कि डायरेक्ट ही आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछ लेगा। और वैसे भी मुझे लगता है कि इन दोनों के बारे में आपको सबको मालूम होना चाहिए। देखिए, मानहानि की अगर हम लोग बात करें तो सीधी सी बात, आपने किसी पर टिप्पणी की और उसकी भावनाओं को आहत आहट हुई और आप देखते हैं कि उसके नाम या छवि को नुकसान होने की उससे बात हुई और उसने अगर आपके खिलाफ मानहानि का मुकदमा दायर कर दिया तो हो सकता है कि आपको पैसे के रूप में आप पर मुकदमा दायर करे, या हो सकता है कि अदालत के जरिए वो आप पर आप देखते हैं कि कोई कानूनी कार्रवाई करने की बात करे। तो इस तरह से आप लोग देखते हैं। और ये 2019 का मामला है जब आप देखेंगे कर्नाटक में राहुल गांधी ने मोदी सरनेम को लेकर, क्योंकि आपने देखा है कि नीरव मोदी हो या आप देखते हैं कि इस तरह के और भी हमारे देश के जो भगोड़े जो आप देखते हैं कि बैंकों को लूटकर भाग चुके हैं, तो इन्होंने कहा था कि मोदी सरनेम के क्यों भगोड़े होते हैं, तो उसी को लेकर आप देखते हैं कहते हैं कि मोदी समुदाय पर इन्होंने एक टिप्पणी की थी, आपत्तिजनक टिप्पणी की थी। और कर्नाटक की बात करें तो आप देखेंगे बेंगलोर इसकी राजधानी है। और आपको बता दूं एक नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था। इसकी सीमा गोवा, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरल से लगती है। और यहाँ विधानसभा में 224 सीटें हैं, विधान परिषद भी है जिसमें 75 सीटें हैं, राज्यसभा में 12 सीटें हैं, लोकसभा में 28 सीटें हैं। एक लाख इक्यानवे हजार सात सौ इक्यानवे वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। एक गुजरात ने आप देखिए, गुजरात के एक स्थानीय न्यायालय ने आप देखेंगे सूरत आप लोग पढ़ते हैं ना, वहीं आप देखते हैं न्यायालय ने इस पर निर्णय दिया है। और गुजरात की बात करें तो गांधीनगर इसकी राजधानी है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लगती है इसकी, राज्यों में राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र से लगती है। एक मई 1960 में इसे राज्य बनाया गया था। विधानसभा में एक सौ बयासी सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में 26 सीटें हैं। एक लाख छियानवे हजार चौबीस वर्ग किलोमीटर में आपका गुजरात फैला हुआ है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और मानहानि के उक्त प्रकरण में भारतीय दंड संहिता की धारा 499 और 500 के तहत मामला दर्ज किया गया था। और भारतीय दंड संहिता की धारा 499 और 500 अगर आप लोग देखें तो आईपीसी की धारा 499 में विस्तार से बताया गया है कि शब्दों के माध्यम से मानहानि केस कैसे हो सकती है, फिर वह चाहे बोलने या पढ़ने या संकेतों अथवा दृश्य प्रस्तुतियों के माध्यम से हो। यह या तो व्यक्ति की प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचाने के लिए उस व्यक्ति के बारे में प्रचारित किया गया या फिर बोला जाता, या फिर आप देखें ऐसा इरादतन किया जाता है कि उक्त आरोप उसकी प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचाएगा। अपरा-, आपराधिक मानहानि का दोषी पाए जाने पर आप देखें धारा 500 के तहत जुर्माने के साथ या बिना जुर्माने के 2 वर्ष तक के कारावास का प्रावधान इसमें देखने को मिलेगा। और अब आप देखेंगे कांग्रेस वाले आरोप भी लगा रहे हैं कि ये षड्यंत्र था। क्यों षड्यंत्र था? क्योंकि आप देखते हैं 2 साल अधिकतम सजा रखी गई है, अधिकतम सजा राहुल गांधी को दी गई है। हो सकता था 5 महीने की, 6 महीने की, 1 साल की रख देते, लेकिन ऐसे मामले में इनकी लोकसभा सदस्यता रद्द ना होती, क्योंकि आप देखेंगे जो कानून कहता है ना कि 2 साल या 2 से अधिक साल की सजा होने पर ये सदस्यता रद्द होगी। मानहानि की बात करें तो मानहानि किसी व्यक्ति के बारे में झूठे बयानों को प्रचारित करने का कार्य है जो उस व्यक्ति की प्रतिष्ठा को आघात पहुंचाता है, जबकि आमजन में इसे साधारण नजरिए से देखा जाता है। जानबूझकर किसी की प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचाने के इरादे से प्रचारित या बोला गया कोई भी झूठ और गैरकानूनी बयान मानहानि की दृष्टि से देखा जाता है। मानहानि के इतिहास का पता रोमन कानून और जर्मन कानून में लगाया जा सकता है और रोमन कानून में अपमानजनक टिप्पणी की पर मौत की सजा का प्रावधान था। और भारत में अगर हम लोग मानहानि कानून की बात करें तो संविधान के अनुच्छेद 19 नागरिकों को अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता प्रदान करता है। ये संविधान के भाग 3 में जो मौलिक अधिकार दिए गए ना, उसी की बात हो रही है। हालांकि अनुच्छेद 19(2 को आप लोग पढ़ेंगे तो इस स्वतंत्रता संबंधी कुछ सीमाएं भी निर्धारित की गई हैं, जैसे न्यायालय की अवमानना, मानहानि, अपराध के लिए उकसाना। कहने का मतलब है कि आपको मौलिक अधिकार भी दिए गए हैं तो उन मौलिक अधिकारों पर प्रतिबंध भी लगाया जा सकता है। भारत में मानहानि सार्वजनिक रूप से गलत और दंडनीय अपराध दोनों हो सकता है और यह इस बात पर निर्भर करता है कि उससे किस उद्देश्य को हासिल करने का प्रयास किया जा रहा है। सार्वजनिक रूप से की गई गलती वह गलती है जिसका निवारण मौद्रिक मुआवजे के साथ किया जा सकता है, जबकि दंडनीय अपराध के मामले में आपराधिक कानून किसी गलत काम करने वालों को वाले को दंडित कर अन्य को ऐसा कार्य नहीं करने का संदेश देता है। और दंडनीय अपराध में मानहानि को संदेह से परे होना चाहिए और लेकिन एक सिविल मानहानि के मुकदमे में संभावनाओं के आधार पर हर्जाने का प्रावधान भी किया जा सकता है। और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता बनाम मानहानि की बात करें तो इस बात पर पर्याप्त तर्क हो, होता रहता है कि मानहानि कानून संविधान के अनुच्छेद 19 के तहत जो गारंटीकृत मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करता है, कौन? मानहानि का।
और सर्वोच्च न्यायालय ने फैसला किया कि मानहानि के आपराधिक प्रावधान संवैधानिक रूप से मान्य, यह स्वतंत्र भाषण के अधिकार का उल्लंघन नहीं है। सर्वोच्च न्यायालय ने यह भी फैसला सुनाया कि मानहानि को सार्वजनिक रूप से गलत मानना वैध है और यह एक आपराधिक मानहानि अनुचित रूप से मुक्त भाषण को प्रतिबंधित नहीं करती है, क्योंकि अच्छी प्रतिष्ठा बनाए रखना एक मौलिक और मानव अधिकार दोनों है। और सर्वोच्च न्यायालय की बात करते हैं तो सुप्रीम कोर्ट की बात हो रही होती है और सुप्रीम कोर्ट हमारी सर्वोच्च अदालत है, संवैधानिक संस्था है, निष्पक्ष संस्था मानी जाती है। अनुच्छेद 124 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है। 28 जनवरी 1950 में स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में आप लोगों को देखने को मिलता है ना। और इसमें जो न्यायाधीश रहते हैं उनकी सेवानिवृत्ति की उम्र पैंसठ साल रखी गई है। न्यायालय ने अन्य देशों के निर्णयों पर भरोसा करते हुए अनुच्छेद 21 के तहत जीवन के अधिकार के हिस्से के रूप में प्रतिष्ठा के अधिकार की पुष्टि की। मौलिक अधिकारों के संतुलन के सिद्धांत का उपयोग करते हुए सर्वोच्च न्यायालय ने फैसला सुनाया कि वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, स्वतंत्रता के अधिकार को इतना बढ़ावा नहीं दिया जा सकता है कि वो किसी व्यक्ति की प्रतिष्ठा, जो कि अनुच्छेद 21 का एक घटक है, इसको ठेस पहुंचे। यानी कि कहने का सीधा सा मतलब है कि आपको बोलने की स्वतंत्रता दी गई है, लेकिन ऐसा मत करिए आपकी दूसरे की जो एक तरह से आप देखिए प्रतिष्ठा है उसे नुकसान पहुंचे। मानहानि संबंधी पूर्व निर्णय भी दिए गए हैं। ये महेंद्र राम बनाम हरनंदन प्रसाद, ये उन्नीस सौ अंठावन का है। और जब आप लोग आंसर राइटिंग कर रहे होते हैं ना, या आप देखते हैं कहीं निबंध लिख रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, तो इनका रेफरेंस आप लोग इन केस का दे सकते हैं। वादी को उर्दू में लिखा पत्र भेजा गया था और इसलिए उन्हें इसे पढ़ने हेतु किसी अन्य व्यक्ति की आवश्यकता थी। और इस संदर्भ में यह माना गया कि चूंकि प्रतिवादी जानता था कि वादी उर्दू नहीं जानता, उसे सहायता की आवश्यकता होगी, इसलिए प्रतिवादी का कार्य मानहानि के समान है। सोचिए, उर्दू में पत्र लिख दिया लिख दिया किसी ने तो मानहानि का केस कर दिया। राम जेठमलानी बनाम सुब्रमण्यम स्वामी 2006 का मामला है। दिल्ली उच्च न्यायालय ने डॉक्टर स्वामी को यह कहकर राम जेठमलानी की मानहानि करने हेतु दोषी ठहराया कि उन्होंने तमिलनाडु के तत्कालीन मुख्यमंत्री को राजीव गांधी की हत्या के मामले से बचाने हेतु एक प्रतिबंधित संगठन से धन प्राप्त किया था। एक आप देखें श्रेया सिंघल बनाम भारत संघ 2015, यह इंटरनेट मानहानि के संबंध में एक ऐतिहासिक निर्णय था और इसने सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 की असंवैधानिक धारा असंवैधानिक धारा छियासठ ए को शामिल किया, जो संचार सेवाओं के माध्यम से आपत्तिजनक संदेश भेजने हेतु दंडित करती है। अब आप देखिए, अगर किसी पर दोष सिद्धि हो जाती है तो फिर उसका क्या होगा? दोष सिद्धि एक संसद को अयोग्य घोषित कर सकती है यदि जिस अपराध हेतु उसे ठहराया दोषी ठहराया गया है वह जनप्रतिनिधित्व अधिनियम की उन्नीस सौ इक्यावन की धारा आठ एक में सूचीबद्ध हो। और धारा एक सौ तिरपन ए धर्म, नस्ल, जन्म स्थान, निवास, भाषा आदि के आधार पर विभिन्न समूहों के बीच शत्रुता को बढ़ावा देना और सद्भाव के प्रतिकूल कार्य करना, या धारा एक सौ इकहत्तर ई रिश्वतखोरी, या धारा एक सौ इकहत्तर एफ किसी चुनाव में अनुचित प्रभाव या प्रतिरूपण का अपराध और कुछ अन्य दंड भी इसमें शामिल किए गए हैं।
अगर आप लोग देखें जनप्रतिनिधि, जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा आठ तीन क्या कहती है? आठ तीन कहती है कि यदि किसी सांसद या विधायक को दोषी ठहराया जाता है किसी मामले में और कम से कम दो वर्ष की कैद की सजा सुनाई जाती है तो उसे अयोग्य ठहराया जा सकता है। हालाँकि इस धारा में यह भी कहा गया है कि अयोग्यता दोष सिद्धि की तारीख से तीन महीने बीत जाने के बाद ही प्रभावी हो, होती है और इस अवधि के भीतर सजा याफ्ता सांसद सजा के खिलाफ उच्च न्यायालय में अपील भी दायर कर सकता है। तो अभी आप देखेंगे राहुल गांधी के खिलाफ, राहुल गांधी के पास ये एक तरह से आप देखिए निर्णय कोई इसको जो निर्णय दिया गया है इनके, ये सर्वोच्च न्यायालय या सुप्रीम कोर्ट या आप देखते हैं हाई कोर्ट में, ये इसे चुनौती भी दे सकते हैं। अगर वहाँ से भी आप देखिए इन्हें कोई राहत नहीं मिलती है तो इनकी लोकसभा सदस्यता चली जाएगी। और याद रखिए छह साल और चुनाव नहीं लड़ पाएँगे, आने वाले छह साल और चुनाव ये नहीं लड़ पाएँगे, तो ये भी आप समझ सकते हैं। तो ये कानूनी अब सलाह लेंगे, कानूनी लड़ाई लड़ेंगे, देखते हैं आगे क्या होता है। आप लोग बस एक सामान्य जानकारी इन कानूनों के बारे में, मानहानि के बारे में अपने पास जरूर रखिएगा, इनसे क्वेश्चंस पूछे लेता है कई बार।